हेलो फ्रेंज आज हम आ चुके हैं डेली के हॉसकास विलिज में तो हमने यहां एक Airbnb बुक करा हुआ है जिसका नाम है पेरा डिसो जो की एक फोर्ट प्यू डूपलेक्स अपार्टमेंट है जिसमें हैं दो बेटरूम दो बातरूम और आपकी जरूरत की सारी एमेनिटीज भी आपको यह स्टेर्स लेनी पड़ेगी वरना इनके पास एलिवेटर की वी फैसिलिटी अवेलेबल है तो दो के खुलते ही आपको देखेगा यहां एक किचिन तब देख सकते हैं चोटा सा किचिन है जो की बहुत साफ है और जिसको बहुत ही अच्छी तरेकी से मैनेज करके मेरी देख सकते हैं तो वी किचिन में जो भी समान हमें चाहियर होता है यह हमें यूसकर ना होता है वह सात्यका आप दुन में का 실ना आपको एलो और भीये आ रखा आपर नीचे के दुन में है बरतन और रिंच के लेने फिर से जो बेसिक मसाले हमें चाहिए होते हैं पकाने के लिए वह सारे अवेलेबल है यहां और मौनिंग में अगर आपको टी या कॉफी चाहिए वह भी यहां रखा है और नीचे के ड्रामें है बरतन तो यहां है प्लेट सब्सक्राइब और अगर आपको खाना बनाना है तो इसके अगर आप खाना पागाना चाहते हैं तो आप यहां वही पगा सकते हैं तो आप यह है अमारा फॉर्स बैट्रूम जिसमें एक टीवी सिंगल सोफा ओर आपके लिए अलीरदिस परे सकते हैं साथ-साथ में बेटके साइड में दो तो इस बेट में अराम से दो लोग सो सकते हैं और इस रूम में अगर आपको यूज करना है उसे भी कर सकते हैं और उसके साथ रूम में एक अटैज बातरूम है जो कि बहुत ही क्लीन ता और साफ सुत्रा था और उसमें भी आपको सारी जरूरत की एमनिटीज है जैसे की बॉडी वाश, शैंपू, हैंड वाश तो आपको सब कुछ यहां अवेलिबल मिलेगा आपको यहां टावल भी अवेलिबल मिलेंगे तो आपको टावल भी लाने की ज़रूरत नहीं है तो चली हम बेडरूम से बाहर निकलते हैं और देखने बागी की चीज़े तो यह आप देख सकते एक छोटा सा लिविंग एरिया है कीचिन के सामने इसको भी अच्छे से बनाय गया है और उसको अच्छे से टेकुरेट करा गया है तो यह पॉर्ट यहां तो बहुत ही सुन्दर लग रहा था उसके बाद रूम के एकदम कॉर्णर में बनाया था सेटिंग एरिया तो इस कॉर्णर को भी कितने अच्छे से डिजाइन करके सेट करा गया है आप खुदी सकते हैं और इस कॉर्णर के ग्लास विंडो में लगे हुए ब्लाइंस को अगर आप उठा के देखेंगे तो आपको देखेगा यहां का व्यू तो यहां की विंडो से आप इंजॉय कर सकते हैं ब्यूटिफुल पोर्ट का व्यू तो इस जगा बैठके आप अपनी फैमिली बहुत ही अच्छे लगें तो घर के अंदर यह स्टेर्स भी देखने में भूत ही सुन्दल लग रहा था और बैक साइड में वी स्टेर्स के एरिया में आप देख सकते बड़ा सा मिरर लगाया गया है और उपर वाले एरिया को भी बहुत ही अच्छे से ब्यूटिफुली बनाया गया है और सबसे हापनिंग चीज जो इस जगह दी गई है यह जगूजी जहां आप अराम से वाम बात ले सकते हैं और इंजॉय कर सकते हैं रिलाक्स कर सकते हैं यहां छोटा सा एक फ्रिज भी दिया गया है तो इस जगूजी को देखके हम लोग तो बहुत दिये थे बैट के साइड में और यहां भी एक अटैज बात्रूम दिया था जो देखने में बिलकुल नीचे वाले की तरह था उसमें भी सेव एमिनिटी प्रोवाइड करी गई थी उसके बाद यहां था एक टेबल जो कि एकदम लापटोप टेबल जैसा लग रहा था तो आप उसे यूज कर सकते हैं अजा लैपटोप टेबल उसके बाद अलमीरा में था आयन और है ड्रायर तो अगर आपको अपने क्लोज को आयन करना या या हैड राई यूस करते हैं तो आप उसे भी यूस कर सकते हैं तो चलिए अब हम बैटरूम से बाहर चलते हैं अब चोटी सी बैलकिनी दी गई है जिसमें जिससे आप लेक का व्यू और यह फोर्ट का व्यू देख सकते हैं यहां आप देख सकते हैं चोटा सा डाइनिंग एरिया दिया आप इसके बास यहां स्लाइडिंग डोर को खोल के है उपर का रास्ता तो हम यहां से जाएंगे टेरस थे सबस्कें ब्लबर टेहरं के अच्छे हवा चल रही थी और हमें बहुत मदेज आ रहे थे अब डेखसकते हैं और लेफ साइड में है फोर्ट तो आपको एक washing machine भी provide करी गई है तो अगर आपको अपने कपड़े धोने तो आप इस washing machine में धो सकते हैं और उस तरफ खपड़े सुकाने के लिए stand भी दे रखा है तो बस आप आप देखिए छट के नजारे तो छट भी काफी open सा है उसमें भी seating के लिए चीज़े दिये हुई है तो आप छट में भी बैठके enjoy कर सकते हैं तो हमारा जो जपूजी वाला रूम था उसके उपर लगा था ये glass वाली ceiling और आप देख सकते हैं इवनिंग में ये रूम लाइटिंग से साथ और भी beautiful लग रहा है I hope आपको ये apartment का tour पसंद आया होगा तो बस अब आप इस प्लैट का देखिए overview जिसके हर एक corner को beautifully design करके अच्छे से set करा गया है तो friends अगर वीडियो पसंद आया हो तो do like, share and follow